हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality educational videos of K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम की बढ़िया वाली पढ़ाई इसी चैनल पर। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो क्लास 6 से क्लास 12 तक की किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड से रिलेटेड है, तो आपके लिए Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर free of cost high quality educational videos provide कराई जाती हैं, जिनसे आप अपना सिलेबस पढ़ सकते हैं। और नोट्स के लिए बेटा आपको हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट करनी होगी। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आज के बढ़िया वाले सेशन में, जिसमें बेटा आज अपन 8.1 यानी class 11th chapter number 8 sequences and series भाई मैथमेटिक्स है ना, तो हम ये exercise 8.1 आज कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 से 14 तक। 9, 10, 11, 12, 13, 14 यानी 6 क्वेश्चंस हमें कंप्लीट करना है। आओ बच्चों, ये रहा हमारा आज का पहला क्वेश्चन, लेकिन 8.1 का क्वेश्चन नंबर 9 क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा? Find the indicated terms in each of the sequences in exercise 7 to 10, 7, 8, 9, 10. Question number 7, 8, 9, 10 में हमें ये काम करना है। 7 और 8 हम ऑलरेडी कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, यहां 9 एंड 10 में हमें यही काम करना है। क्या काम करना है सर, बताता हूं, देखो ध्यान से सुनो, हमें क्या काम करना है सर। हमें ए एन, एनथ टर्म दिया है, A N is equal to sequence का एनथ टर्म दिया है, ठीक है, minus one raise to the power n minus one, ठीक है, इंटू एन की पावर 3, ये दिया गया है सर। सुनते जाना जी सर। अब कॉर्नर में कॉमा लगा के इन्होंने ये लिख दिया, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है बेटा ए नाइन, इसका मतलब है नाइन्थ टर्म निकालो आप, नाइन्थ टर्म निकालो इस सीरीज का, समझ गए? We have to find ninth term. कैसे करेंगे? सिंपल है बेटा, ए नाइन, ए नाइन के लिए आपको ध्यान से बस n is equal to nine put करना है, सॉल्व कर देना है, आंसर आ जाएगा। करके देख लो। आओ सर जी जल्दी से करते हैं, ठीक है। तो let us begin with A N की जगह ए नाइन, एन की जगह नाइन, ठीक है, डन सर। माइनस वन की पावर बेटा n minus one, n minus one मतलब नाइन माइनस वन, जहां एन वहां नाइन, ठीक है सर। एन की पावर थ्री मतलब बेटा नाइन की पावर थ्री, <clears throat> कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर। चलो भैया शुरू करते हैं। अब माइनस वन की जो पावर आई ना बेटा वो आई एट, ठीक है सर, इंटू नाइन की पावर जो थ्री है उसको हमने ऐसे ही लिखा। देखो माइनस वन की जब इवन पावर होता है ना तो वो वन देता है, और ऑड पावर होगा तो माइनस वन देगा। Minus one into minus one into minus one into minus one, eight times ये आपको वन देगा, प्लस का वन इंटू नाइन का क्यूब नाइन नाइन जा eighty one, eighty one into nine is seven twenty nine. कितना बेटा? Seven twenty nine. Sir ji answer आ गया one into seven twenty nine is A nine is equal to seven hundred and twenty nine. ये हमारा आंसर आ गया। कितना बिल्कुल चुन्नू मुन्नू क्वेश्चन था, चुन्नू मुन्नू सा क्वेश्चन था। कंप्लीट हो गया क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन पे चलेंगे, वेट नहीं करेंगे सर, टेंथ पे जंप कर देंगे। ये रहा क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है भाई। तो टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है सर? टेंथ क्वेश्चन कह रहा है भाई साहब ए एन, आपको एनथ टर्म दे दिया, एनथ टर्म का एक्सप्रेशन दे दिया, N bracket N minus two bracket close upon, ठीक है सर, एन प्लस थ्री, ठीक है, ये दे दिया हमें एनथ टर्म, ठीक है। ए ट्वेंटी निकालो बच्चा, इन्होंने कहा ए ट्वेंटी निकालो। अब ए ट्वेंटी क्या है सर? देखो ना ट्वेंटी लिखा ना तो बीसवां टर्म है ये। कौन सा टर्म है बच्चों? दिस इज ट्वेंटियथ टर्म, बीसवां। तो अपन ने लिखा सर ये ट्वेंटियथ टर्म है। डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो twentieth A N, A N, N की जगह ट्वेंटी रख दो सर, सॉल्व कर दो, बस आंसर आ जाएगा। लो भैया कुछ है ही नहीं है खास सर, इन क्वेश्चंस में तो कुछ भी नहीं है। तो ए एन की जगह बेटा twenty is equal to twenty आएगा इसकी जगह, ठीक है सर, ट्वेंटी आएगा इसकी जगह, ठीक है sir, twenty minus two upon N plus three मतलब ट्वेंटी प्लस थ्री, तो हर जगह एन, एन जगह ट्वेंटी, बस इतना काम करना है। तो ये आएगा बेटा twenty into eighteen upon twenty three, तो ये आएगा eighteen two thirty six, three hundred and sixty upon twenty three and this is our answer. ये हमारा आंसर हो गया ए ट्वेंटी, यानी ट्वेंटियथ टर्म क्या आया दोस्त, ए ट्वेंटी आ गया हमारा थ्री सिक्सटी अपॉन ट्वेंटी थ्री, ये रहा, ठीक है। So let me just recall it, eighteen two जा थर्टी सिक्स, थ्री सिक्सटी अपॉन, सही है, बिल्कुल सही है, एन प्लस थ्री परफेक्ट है। हमने क्वेश्चन नंबर नाइन एंड टेन कर लिए, जिनमें हमें जो इंडिकेशंस दिए थे वो ये इंडिकेशंस थे बेटा। ये कहां चला गया यार, ये इंडिकेशंस थे हमारे क्या सर, कि हमें आगे जो दिया गया है ना इसको कैलकुलेट करना है बस, ठीक है। चलिए सर आगे चेक देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह ये रहा बेटा। तो क्वेश्चन ग्यारह बारह तेरह यानी कि थ्री क्वेश्चंस में हमें क्वेश्चन नंबर ध्यान, ध्यान से पढ़ो बेटा, एक्सरसाइज इलेवन टू थर्टीन का मतलब है क्वेश्चन नंबर इलेवन ट्वेल्व एंड थर्टीन में हमें क्या करना है बेटा, write the first five terms of each of the sequences. आपको जितने भी सीक्वेंसेस इलेवन ट्वेल्व एंड थर्टीन इन तीनों क्वेश्चंस में जो आपको सीक्वेंसेस बनेंगे उनके फर्स्ट फाइव टर्म्स लिखना है। ऐसा क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आओ करते हैं फिर से, ठीक है, डन सर। हमें ए वन दिया गया है सर, ए वन क्या दिया है, ए वन दिया है थ्री, ठीक है सर। फर्स्ट फाइव टर्म्स का मतलब जानते हो, फर्स्ट फाइव टर्म्स, जैसे अगर ए एन है तो आप एन की जगह वन रख दो तो पहला बन जाएगा ए वन, ये पहला बन जाएगा फर्स्ट टर्म। एन की जगह टू रख दो तो ये बन जाएगा बेटा ए टू, तो ये सेकंड टर्म हो गया। एन की जगह थ्री रख दो बेटा, तो एन की जगह थ्री रखोगे तो ये बन जाएगा ए थ्री। एन की जगह फोर रख दो बेटा तो क्या बनेगा, एन की जगह फोर रखोगे तो ये बन जाएगा ए फोर, और एन की जगह फाइव रख दोगे तो क्या बन जाएगा ए फाइव। डन है सर, बिल्कुल डन है।
इनका इनका कैलकुलेशन करना है भी, कैलकुलेट करो और बताओ क्या आएगा, ए वन क्या आएगा, ए टू क्या आएगा, ए थ्री क्या आएगा, ए फोर क्या आएगा और ए फाइव क्या आएगा, ये हमें निकालना है। और आपको पता होना चाहिए this is for n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three, n is equal to four. चाहो तो यहां लिख दें n is equal to one, ठीक है सर, यहां n is equal to two है, यहां n is equal to three है, यहां बेटा n is equal to हमारे पास फोर है और यहां n is equal to बेटा हमारे पास फाइव है। ठीक है, चलो सर शुरू करते हैं। ए एन अपन को क्या दिया सर, ए एन हमको दिया गया है, यहां से देखना बेटा थ्री, ठीक है, ए, ठीक है, n minus one, n minus one और प्लस टू, ये दिया गया है। सिंपल है बेटा, बहुत सिंपल है। देखो आगे वैसे तो आपको ये पढ़ना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। n is greater than one, n जो है वन से ज्यादा है, मतलब जो n है ना वो टू हो सकता है। नेचुरल नंबर ही होगा बेटा, three four five six seven eight goes on, कहां तक हमें नहीं पता। हाँ हमें जो करना है ध्यान से सुनना, हमें फर्स्ट फाइव टर्म्स, शुरू शुरू के पांच, शुरू शुरू के पांच बेटा, एक तो ये होगा ए वन जो हमें ऑलरेडी दे रखा है, ए वन हमें थ्री दिया बेटा, तो ये तो हमारा पास ऑलरेडी है। अब हम ए टू निकालेंगे बेटा, ए टू निकालेंगे सर, ए टू कैसे निकालेंगे, देखो बिल्कुल इजी है बेटा, इसमें रखेंगे ए एन, जो ए एन है ना, हाँ सर, इसमें हम क्या करेंगे, ए टू निकालना है हमें, तो बेटा हम एक काम करेंगे, क्या बेटा जी, हम यहां पर एक छोटा सा काम ये करेंगे कि n की जगह हम बस टू रख देंगे। क्या रख देंगे बेटा, टू। तो ये हो जाएगा a two is equal to three into a, n की जगह फिर से two, two minus one plus two, ठीक है, टू रखना है। तो सर ये क्या आएगा, three a, two minus one क्या है बेटा, two minus one is one, तो ए ये वन आएगा, ठीक है सर, और प्लस का टू। सर जी क्या करेंगे, थ्री, ठीक है, ए वन क्या है, what is A one sir, A one तो हमें थ्री दिया गया है यार, देखो ना ए वन हमें थ्री दिया गया है, तो इसकी जगह हमने थ्री लिख दिया, प्लस टू बेटा नाइन प्लस टू इज इलेवन, ये क्या आंसर आया सर, इसने आंसर दिया इलेवन, तो हमारा ए टू क्या आ गया बच्चा, ए टू आ गया इलेवन। बात क्लियर है? हाँ सर। अब ए थ्री निकालेंगे बेटा, क्या निकालेंगे, A three, getting my point, yes sir. तो अब अपन ए थ्री निकालने के लिए आपको पता है n is equal to three रख दो, n is equal to three मतलब a और n is equal to बेटा हमने थ्री लिखा is equal to three, यहां भी n is equal to three, a three minus one plus two, जहां n वहां थ्री, तो ये हो जाएगा बेटा three a three minus one two होगा प्लस टू। तो बेटा ध्यान से देखो ये क्या है, what is this, ये ए टू है और ए टू अब भी हमने कैलकुलेट किया इलेवन आया है ना, तो सर हम क्या करेंगे, दिमाग से करेंगे, थ्री इंटू ए टू की जगह इलेवन और प्लस टू, तो बेटा ये क्या आ जाएगा thirty three plus two is thirty five. तो ए थ्री कितना आ गया बेटा, ए थ्री आया हमारा थर्टी फाइव। ऐसे ही बच्चों हम ए फोर निकालेंगे, ए फाइव निकालेंगे और हमारे आंसर्स धीरे धीरे आते जाएंगे। बात क्लियर है क्या? हाँ सर बात क्लियर है, जल्दी से निकाल लेते हैं बेटा। तो सर इस बारी n is equal to four लिखेंगे, ठीक है, n is equal to four लिखा।
ए फोर, ए फोर ठीक है, is equal to three A four minus one, three A N की जगह फोर माइनस वन प्लस का टू, तो बेटा ये हो जाएगा three A four minus one three होगा प्लस टू। ए थ्री क्या है बेटा, what is A three, A three thirty five है, तो three into A three, A three is thirty five plus two, तो ये आ जाएगा बेटा one zero five plus two और answer will be one zero seven. Sir जी ये ए फोर आ गया हमारा one zero seven. Last A five, तो ए फाइव कैसे निकलेगा सर, पता है सबको पता है, तो ए फाइव की जगह, ए फाइव निकालने की जगह n is equal to five लिख दो बस, यहां n is equal to five, A five, तो अगर यहां एन फाइव तो बेटा हर जगह एन फाइव, ये भी फाइव आएगा, थ्री ए एन मतलब five minus one plus two, तो ये बनेगा three A four plus two, ठीक है। अब ए फोर क्या है, ए फोर हंड्रेड एंड सेवन है, तो sir three into A four की जगह हंड्रेड एंड सेवन प्लस टू, तो बेटा ये क्या आएगा three two one, three seven सा ट्वेंटी वन प्लस टू, तो थ्री ट्वेंटी थ्री आएगा, थ्री ट्वेंटी थ्री। आंसर क्या आया बेटा, थ्री ट्वेंटी थ्री। क्या हमारा ये आंसर आ गया? हाँ, ये सारे हमारे फर्स्ट फाइव टर्म्स हैं। अब बेटा एक और चीज है आगे, आगे देखो, and obtain the corresponding series. ये जो सीरीज नाम है ना, इसको अच्छे से पढ़ो। सर कॉरेस्पॉन्डिंग सीरीज का मतलब क्या होता है? सीरीज का मतलब होता है आपके पास सीक्वेंस में जो टर्म्स है ना, उनका सम करके लिख दो, बस बात खत्म। आपको सीक्वेंस में, सीक्वेंस में जितने भी टर्म्स मिले, जैसे हमने कितने टर्म्स निकाले सर, हमने पांच टर्म्स निकाले, हमारा आंसर क्या आया, ध्यान से सुनना बेटा, इसको मैं इरेज कर रहा हूं, आई एम इरेजिंग दिस, ठीक है, इसको मैंने इरेज कर दिया, डन, यस सर। और हमारा आंसर क्या आया, हमारा आंसर आया सर फर्स्ट आंसर, यानी इसका इलेवेंथ का आंसर क्या आया, हमारा आंसर आया सर ए वन आया three comma A two second term आया इलेवन कॉमा थर्ड टर्म आया बेटा थर्टी फाइव कॉमा फोर्थ टर्म आया बेटा फोर रखेंगे ए फोर तो थ्री, तो thirty five into three one zero, ठीक है, वन जीरो सेवन आया सर, ठीक है, कॉमा ए फाइव क्या आया बेटा थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी थ्री। हमें तीन, हमें पांच टर्म्स लिखने थे, हमने लिख दिए, ये आंसर आ गया। लेकिन उन्होंने कहा सीरीज भी लिखो। अब हम सीरीज कैसे लिखेंगे? तो सर सीरीज लिखना बहुत इजी होता है। सीरीज होता है जो सीक्वेंस में आपके टर्म्स है ना, उनको ऐड करके लिख दो, बस लिखना है ऐड करके, सॉल्व नहीं करना है। मतलब सर थ्री ठीक है, इलेवन ठीक है, थर्टी फाइव ठीक है, हंड्रेड एंड सेवन ठीक है बेटा, और लास्ट में, लास्ट नहीं मतलब अभी तो थ्री, थ्री टू फाइव, इसको थोड़ा पीछे लाओ, three two three not three two five, three two three ठीक है, थ्री टू थ्री लिखा, ठीक है। अब क्या करना है सर, कुछ नहीं बेटा, हमें छोटा सा काम करना है, सिर्फ हमें इनके बीच में एडिंग लगानी, बस प्लस करके छोड़ देना है। जैसे ही हम प्लस लगा के छोड़ेंगे, यहां लास्ट में भी प्लस लगाना और तीन डॉट्स लगा देना, क्योंकि ये बहुत सारे टर्म्स होंगे, हमें तो पांच लिखने थे। तो ये हो गई सीरीज। ऐसे लिखोगे तो सीक्वेंस है, ऐसे लिखोगे तो सीरीज है। ये हमारा आंसर हो गया फॉर क्वेश्चन नंबर इलेवन। आओ बच्चों चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर बारह की ओर, ठीक है।
चलो भाई मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। तो भैया सीरीज मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं, बट स्टिल अभी दोबारा से समझा दिया तो अच्छी बात है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12। काम वही करना है बेटा, हमें शुरू के पांच टर्म्स निकालना है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13, क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 में यही काम करना है। तो पांच हमें क्या निकालना है सर जी, पांच हमें निकालना है। इसको मैं इरेज करूं पहले, ठीक है, इसको इरेज कर दूं, इसको इरेज कर दूं, ठीक है, इसको भी हटाओ, ठीक है। पांच टर्म्स निकालना है तो बेटा अपन यहां एक काम करेंगे, इसको इरेज कर देंगे और इसको, मतलब यहां पर भी हमें A one, A two, A three, A four, A five निकालना है, बस इस बार ही हमें ए एन अलग दिया गया है। चलो निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सर जी हमें क्या करना है, यहां ए एन इस बार दिया गया है बेटा अपन का A N minus one, A नीचे बेस में एन माइनस वन अपॉन बेटा एन, और इस बार इन्होंने कहा एन इज ग्रेटर देन और इक्वल टू टू, मतलब जो एन है वो इक्वल टू टू भी हो सकता है और टू से ग्रेटर भी हो सकता, मतलब three four five six dot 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 ये चल सकता है, ठीक है, डन सर, कोई दिक्कत नो दिक्कत सर, है ना। चलो आगे चलते हैं। तो सर जी हमें फर्स्ट फाइव टर्म्स निकालना है, N one, sorry A one, A two, A three, A four, A five. N one रखेंगे, सबसे पहले एन वन रखा जाएगा सर। चलो भैया एन रखा जाएगा वन, ठीक है, तो ए एन की जगह ए वन होगा बेटा, ठीक है, वन नहीं रखना है, वन तो है, ए वन तो ऑलरेडी दिया है, ए वन तो अपन को माइनस वन दिया है, तो A one is equal to minus one ये ऑलरेडी हमें गिवन है, तो वन नहीं रखना है हमें, हमें इस बार n is equal to two से शुरू करना है, जैसे हमने लास्ट टाइम किया था। तो n is equal to two से ए टू मिलेगा हमें, ए टू, ए एन की जगह ए टू, ठीक है सर, तो ये हो जाएगा A two minus one, A two N की जगह two, two minus one upon N की जगह टू, तो सर ये क्या हो जाएगा A one upon two. A one क्या है बेटा, ए वन है हमारे पास माइनस वन, देखो ना ए वन हमारे पास माइनस वन है, माइनस वन अपॉन टू, तो बेटा सेकंड टर्म आया माइनस का one upon two. Third term please, अब थर्ड टर्म के लिए हमें एन इज इक्वल टू क्या रखना है बेटा, three, n is equal to three रखना है, तो बेटा यहां मैंने n is equal to three रखा, तो ये क्या आया, ए एन का मतलब है ए थ्री, ए एन का मतलब है ए थ्री, तो यहां भी A three minus one, A three minus one upon N की जगह थ्री, तो ये हो जाएगा बेटा ए टू बाय थ्री। अब ए टू क्या है, ए टू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, माइनस का वन अपॉन टू, तो ये हो जाएगा बेटा माइनस का वन अपॉन टू और नीचे इसके थ्री है, थ्री टू के पास आएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा minus one upon six answer, तो ये क्या आएगा माइनस का one by six. Next please A four, A four के लिए आपको पता है बेटा एन इज इक्वल टू क्या चलेगा फोर, तो एन इज इक्वल टू मैंने फोर लिखा, ठीक है, यहां फोर तो यहां भी four, A four minus one, A four is equal to, ठीक है, A four is equal to, A four is equal to A four minus one upon four, तो ए फोर माइनस फोर होगा, ए फोर माइनस वन होगा A three, A three upon four. अब ए थ्री क्या है सर, ए थ्री है हमारे पास, कहां चला गया यार, फोर, अगर इसको थ्री रखेंगे तो वन बाई टू थ्री, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ए थ्री बेटा हमारे पास है वन बाई सिक्स, यानी ये आएगा बेटा माइनस का वन बाई सिक्स अपॉन फोर, तो ये फोर सिक्स के पास जाएगा मल्टीप्लाई, माइनस का one upon twenty four, minus one upon twenty four. Next please five, A five, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं, और बेटा अपन को एन इज इक्वल टू क्या रखना है sir ji, n is equal to हमें रखना है फाइव, ठीक है। ए एन का मतलब है ए फाइव, तो सर ए फाइव यहां पर A five minus one, A five minus one upon N की जगह five, A five minus one होगा A four upon five, A four हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, क्या है बच्चा ए फोर, ए फोर है minus one by twenty four, minus one by twenty four और अपॉन में फाइव चल रहा, फाइव ट्वेंटी फोर के पास जाएगा minus one upon one twenty answer, है ना, minus one upon one twenty answer. तो सर ये हो गया हमारा पहला, मतलब इसका ट्वेल्थ क्वेश्चन का पहला पार्ट कि भैया पांच, शुरू के पांच टर्म्स निकालो, हमने निकाल लिए, ये आंसर हो गया। अब इन्हीं की सीरीज बोला जाए, इन्हीं की सीरीज बनाओ, तो सर सीरीज क्या होता है, सीरीज बनाने के लिए हमें हमारे टर्म्स को ऐड करके लिख के छोड़ देना है। पहला टर्म है सर हमारा माइनस वन, दूसरा टर्म है बेटा माइनस का वन बाई टू, ठीक है, माइनस का वन बाई टू हो गया सर, ब्रैकेट में लिखेंगे। तीसरा टर्म है माइनस का वन बाई सिक्स, माइनस का वन बाई सिक्स, ठीक है सर, ब्रैकेट में लिखेंगे। चौथा टर्म है माइनस का one by twenty four, one by twenty four sir bracket में लिखेंगे, ठीक है सर। पांचवा टर्म है बेटा माइनस का one by two hundred, sorry minus का one by two one twenty, minus one by one twenty, ठीक है सर। अब इतना करने के बाद हमने जैसी टर्म्स लिखे, हमें कुछ नहीं बेटा इनके बीच में बस प्लस लगाना है, प्लस प्लस सॉल्व नहीं करना है, सिर्फ प्लस करके छोड़ देना, यही सीरीज है। आगे बेटा प्लस करके तीन डॉट लगा देना, सो दिस इज इट, ये सीरीज हो गया। यहां क्वेश्चन नंबर 12 ओवर हो गया है बेटा। आगे चलते हैं, जल्दी से देख लो, we are moving on to 13। 13 भी इसी के ऊपर बेस्ड है, इसी कॉन्सेप्ट पे, तो आप 13 भी जल्दी से कर लेते हैं सर। इसको इरेज करेंगे, ठीक है सर, इसको इरेज करेंगे, ठीक है सर, है ना, इसको इरेज करेंगे, ठीक है सर, और, और, और इसको पूरे को इरेज ना करके यहां हटा देंगे और ये आंसर्स हटा देंगे, ठीक है, क्योंकि पांच टर्म्स हमें 13 में भी लिखना है। 13 ये दिया, आओ बच्चों पढ़ते हैं थर्टींथ क्वेश्चन क्या है। इन्होंने इस बार दिया है थर्टींथ क्वेश्चन में A one is equal to A two is equal to two. Sir ji A one is equal to A two is equal to two, इसका क्या मतलब हुआ बेटा? अब देखना बेटा यहां क्या है अपना, देखना ए वन और ए टू दोनों टू दिए, देखो दो तो टर्म्स इन्होंने ऑलरेडी दे दिए। ए वन, ए वन सर हमारा टू है, ठीक है, ए टू भी टू है, तो ए टू भी सर हमने टू लिख दिया। तो ए वन और ए टू शुरू के दो टर्म्स तो हमें दे ही दिए सर ऑटोमेटिकली। अब हमारे पास दो टर्म्स आ ही गए तो हमें तो तीन पे काम करना है, सही बात है सर। तो अब क्या करेंगे, ध्यान से सुनना, हमें दिया गया है बेटा A N is equal to A N minus one, ये दिया गया है। मतलब सर अभी बताता हूं, ध्यान से सुनना, एन की जगह अब हमें थ्री लिखना है ए थ्री निकालने के लिए। देखना एन की जगह हम क्या लिखेंगे बच्चा? थ्री। जैसे ही हमने एन की जगह थ्री लिखा, ये आया ए थ्री, ये आया ए थ्री माइनस वन, यानी कि ए टू, ये टू आया। और ए टू क्या है सर? ए टू हमारा टू है, तो ए टू की जगह हम टू लिख देंगे। सर ये भी कितना आया बेटा? टू, ये भी कितना आया? टू। ऐसे ही बच्चों अगर हमने n is equal to four लिख दिया, अगर हमने n is equal to four लिखकर ए फोर निकाला यहां पर ए फोर, सर यहां पर भी फोर लिखेंगे भाई, n को रिप्लेस करना है फोर से, फोर माइनस वन थ्री, तो sir A three, A three, तो सर ए थ्री क्या है? सर ए थ्री अभी निकाला बच्चे अपन ने, देखो ए थ्री अभी निकाला टू, तो A three two, A four solve करा टू आया, सर ए फोर भी टू आ गया, ए फाइव भी मेरे प्यारे टू आएगा। सॉल्व करना ए फाइव भी टू कैसे आएगा? लो भैया n is equal to five रख दो ए फाइव के लिए, ठीक है। तो सर यहां n की जगह फाइव, ए फाइव, ठीक है, तो यहां भी five, A five minus one, A five minus one मतलब ए फोर, और ए फोर अभी हमने निकाला टू आया, ए फोर अभी हमने निकाला टू आया, तो ए फाइव भी टू आ गया। तो सर जी इसी के साथ हम सीरीज भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो पांच टर्म्स तो हमने निकाल ही दिए हैं। सीरीज क्या होगी सर? सीरीज होगी बेटा इन पांचों टर्म्स को बस ऐड करके लिख दो, two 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 two. Sir हमें बस कुछ नहीं करना है, हमें बीच में ऐड लगाना है, प्लस लगाना है। लो भैया प्लस लगाया, plus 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 dot dot dot, तो ये हो गया भैया हमारा आंसर। सो क्वेश्चन नंबर तेरह इज आल्सो फिनिश। आओ चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ, और ये रहा हमारा आखिरी क्वेश्चन, फिबोनाची सीक्वेंस। जल्दी से इस क्वेश्चन को पढ़ो सो that अपन इस क्वेश्चन को भी जल्दी से बीट कर सकें। देखो भाई अब अपन करते हैं आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखो ये क्या बोल रहा है, ये प्रश्न बोल रहा है भैया कि द फिबोनाची सीक्वेंस, फिबोनाची पढ़ते हैं इसको, फिबोनाची, फिबोनाची जो पढ़ना हो पढ़ लेना यार, बस Fibonacci sequence is defined by this. ये फिबोनाची सीक्वेंस का डेफिनेशन है। A one is equal to A two is equal to one, याद रखना A one is equal to one, A two is equal to one. उसके बाद बेटा ए एन, एनथ टर्म का कुछ इस प्रकार से आपको एक्सप्रेशन दिया होगा, A n is equal to A n minus one plus A n minus two, ठीक है। ये याद करना, ये फिबोनाची सीक्वेंस का एक्सप्रेशन है एनथ टर्म का। A n is equal to A n minus one, ठीक है sir, plus A N minus two. Done है सर, बिल्कुल डन। ये आपको याद रखना है, कंडीशन आपको पता होनी चाहिए कि सर जी फिबोनाची सीक्वेंस में A one and A two दोनों क्या होते हैं, दोनों ही सर हम वन बोलते हैं। A one is equal to A two is equal to बच्चा वन। करेक्ट है हाँ सर, करेक्ट है। आओ आगे का देख लेते हैं, कुछ बड़ी बात नहीं है, एक अलग स्पेशल से सीक्वेंस होता है फिबोनाची सीक्वेंस, ठीक है, डन सर। अब आगे देखते हैं। चलो भैया, इन्होंने कहा है find this for n is equal to one two three four five. चलो कर लेते हैं यार, कोई बड़ी बात थोड़ी ना है, ध्यान से सुनना जी सर। हमें फाइंड दिस, क्या फाइंड करना है भैया, A n plus one upon a n, ठीक है, a n plus a n plus one upon a n. इन्होंने कहा पहले n is equal to one के लिए कैलकुलेट करो। चलो भैया पहले n is equal to one के लिए करते हैं। For n is equal to one बच्चा, n वन रख दो बेटा, a one plus one, a one plus one मतलब टू अपॉन ए एन की जगह वन, तो ए वन। अब ध्यान से सुनो, क्या सर बच्चा ए वन भी वन है, ए टू भी वन है, याद रखना। तो ए टू क्या हुआ बच्चा वन, ए वन क्या हुआ बच्चा वन, तो ये आंसर क्या है सर वन। क्या आंसर आया n is equal to one के लिए? हमारा आंसर आया सर वन, ठीक है, कोई दिक्कत नो दिक्कत सर। आगे चलते हैं सर जी, अब हम n is equal to two के लिए काम कर लेते हैं, क्योंकि टू के लिए भी निकालना है बच्चों, तो n is equal to two के लिए काम कर लिया जाए सर, ठीक है। A two plus one sir जी क्या होगा, ए टू प्लस वन यानी कि थ्री, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, direct three upon a n मतलब ए टू। अब ए टू तो हमको पता है सर, ए टू तो हमको पता है, ए टू है वन, तो ए टू की जगह नीचे हमने वन लिख दिया, लेकिन यार ए थ्री नहीं पता हमें, तो अब हम ए थ्री के लिए क्या करेंगे, यहां से ए थ्री की वैल्यू निकालने की कोशिश की जाएगी। कैसे बेटा, यहां n is equal to three रखो तो आपको ए थ्री मिल जाएगा, ए थ्री, ए थ्री ठीक है sir, is equal to a three minus one यानी कि टू है ना, हाँ sir three minus one two हो जाएगा, plus a three minus two यानी कि वन, तो ये क्या है सर, ये हमारा वन है, ठीक है, ये क्या है सर, ये भी हमारा वन है, ठीक है, तो ये वन प्लस वन टू, यानी जो ए थ्री है बेटा वो वन प्लस वन होगा, दैट इज टू। तो ए थ्री क्या आ गया बेटा टू, यहां रख दो, ए थ्री सर हम ऑलरेडी टू निकाल चुके हैं, आंसर क्या आया सर जी टू, आंसर क्या आया सर जी टू। कोई दिक्कत नो सर। अब हमें थ्री के लिए काम करना है सर, ठीक है, n is equal to one के लिए काम कर लिया, n is equal to two के लिए काम कर लिया, आओ बच्चा n is equal to three के लिए भी काम किया जाए, n is equal to three. अब इसमें हमें ए फोर की आवश्यकता पड़ेगी। देखो जैसे ही आपने यहां ए एन एन की जगह या कहां रखना, क्या रखना है थ्री, तो सर ये थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, यानी a four upon a three, n की जगह थ्री तो ए थ्री। अब ए फोर निकालो बच्चों, ए थ्री तो हमें पता है सर, देखो ए थ्री तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, टू है तो ए थ्री की जगह हमने टू निकाल लिया, ए फोर। अब ए फोर कैसे आएगा सर, सिंपल है यार, ए फोर के लिए यहां n is equal to four रख दो, n is equal to four रख दो यहां, तो ए फोर ठीक है sir, a four is equal to, ठीक है बेटा यहां पर भी फोर आएगा, ए फोर माइनस वन मतलब ए थ्री सर, ठीक है, plus a plus a four minus two यानी ए टू, टू आ जाएगा। अब ए फोर क्या आया बेटा, a three plus a two, a three हमारा टू आया था, इसकी जगह टू ए टू बेटा हमको वन दिया गया है वन, तो ये क्या आया बच्चा थ्री। ए फोर क्या आया बच्चों थ्री, यहां थ्री लिख दो सर, तो ये क्या है सर जी हमारा आंसर इसका आया three by two, that's it. Clear है? हाँ sir, n is equal to four के लिए काम करेंगे। अब n is equal to three हो गया, हाँ सर, अब n is equal to let us write for four, ठीक है, तो यहां लिख लेते हैं। अब रुक जाना एक सेकंड, रुकना, इसको थोड़ा साइड में कर लेते हैं, ठीक है। अब बेटा n is equal to four की बारी है, n is equal to sir four, ठीक है। क्या होगा, अगर मैंने यहां फोर रखा तो four plus one five A five, और यहां फोर तो A five upon A four, हाँ सर सही बात है, तो ये आएगा बेटा A five upon A four, A five upon A four, अरे भाई लिख दे लिख दे, A five upon A four, ठीक है। अब ए फाइव तो है ही नहीं है, चलो ए फोर की वैल्यू तो हम ऑलरेडी निकाल चुके, थ्री वो यहां यूज हो जाएगी सर, ए फोर में अपॉन में थ्री आ गई, पर ए फाइव का क्या है सीन, ए फाइव पता ही नहीं है, तो बेटा यहां n is equal to five रख के ए फाइव निकालो, ए एन मतलब फाइव, तो A five is equal to A five minus one मतलब फोर, ठीक है, प्लस, ठीक है, फाइव माइनस टू मतलब थ्री, ए थ्री, ठीक है, ए फोर बेटा ए फोर कितना है थ्री, इसकी जगह थ्री लिखा, plus A three, A three हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं टू, तो बेटा ए फाइव कितना आया सर, ए फाइव आया हमारा फाइव, कितना आया बच्चों, ए फाइव आया हमारा फाइव। कोई दिक्कत नो सर, एक बार और कंफर्म कर लूं, हाँ A four plus A three बिल्कुल सही है, ए फोर है अपना थ्री, ए हाँ बिल्कुल सही है, तो ए फाइव आया बेटा अपना फाइव, तो यहां अपन फाइव लिखते हैं सर जी, ये आ गया आपका n is equal to four. अब n is equal to five के लिए अपन काम कर लेते हैं, तो sir ji n is equal to five के लिए काम करने के लिए हमें कहां रखना है n is equal to five, sir जी हमें n is equal to five रखना है इस एक्सप्रेशन में, इसकी वैल्यू निकालनी है ना, five plus one six, A six upon A six upon n is equal to five, तो ए फाइव डन है। हाँ सर बिल्कुल डन है यार, ए फाइव की वैल्यू तो फाइव पता है सर, नीचे फाइव लिख लेंगे, पर बच्चों ए सिक्स की वैल्यू नहीं पता, तो ए सिक्स के लिए हमें यहां पर n is equal to six रखना पड़ेगा। तो सर यहां n is equal to six रखते हैं, ए एन मतलब ए सिक्स, ठीक है, is equal to A six minus one मतलब फाइव, ठीक है, plus A six minus two मतलब फोर, तो ये A five plus A four आ गया। ए फाइव है बेटा हमारा, ए फाइव है फाइव, ठीक है, यहां फाइव लिखते हैं, plus A four, A four हमारा थ्री है, यहां थ्री लिखते हैं सर, तो ए सिक्स क्या आ गया बच्चों, ए सिक्स आ गया हमारा five six seven eight, eight आया। ए सिक्स क्या आ गया बेटा एट, यहां हम ए सिक्स की जगह एट लिखेंगे, so this is eight by five, और ये हमारे आंसर्स आ गए एक दो तीन चार पांच, these are our answers. ये क्वेश्चन नंबर 14 is finish. इसका मतलब हमने exercise 8.1 फाइनली सर अच्छे से कंप्लीट कर ली है।
बेटा जी अब अपन नेक्स्ट जो चीज पढ़ने वाले हैं 8.1 के बाद आपको जो भी टॉपिक या जो भी वीडियो मिलेगा वो किस नाम से आएगा सर? वो आएगा बेटा ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के नाम से। जीपी पढ़ेंगे अपन के जीपी क्या होता है। धीरे धीरे सारी चीजें पढ़ते जाएंगे, कंप्लीट करते जाएंगे। सारे वीडियोस देखना बच्चों, क्योंकि आपके लिए सारे वीडियोस देखना बहुत जरूरी है। सारे वीडियोस देखोगे तब जाके आप एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज को कनेक्ट कर पाओगे, सॉल्व कर पाओगे, क्वेश्चंस को समझ पाओगे। अब जैसे नेक्स्ट आप देखोगे तो आपको ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में पढ़ाऊंगा और फिर आगे चल के एक और टॉपिक आएगा ज्योमेट्रिक मीन। कई बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है, जबकि ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन और ज्योमेट्रिक मीन अलग-अलग चीजें हैं, समझ रहे हो? ऐसी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन और अरिथमेटिक मीन अलग-अलग चीजें हैं। सब समझाऊंगा आपको डिटेल में नेक्स्ट सेशन में। आओ बच्चों इस सेशन को करते हैं फिनिश। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। लाइक कर देना वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, सो that आपके दोस्त क्लासमेट्स जितने भी हैं उनको भी मैथमेटिक्स पढ़ने में मजा आए और आसान लगने लगे। This side Zeeshan, your maths mentor, signing off. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी किंडरगार्टन से class 12 CBSE board English medium की बढ़िया वाली पढ़ाई आपको इसी चैनल पर for all classes and all subject मिल जाएगी। सारे वीडियोस प्रॉपरली अरेंज होते हैं प्लेलिस्ट सेक्शन में, class wise and subject wise. Hindi medium के स्टूडेंट्स जो क्लास 6 से class 12 UP, MP, Bihar, Rajasthan and Delhi board में से किसी भी बोर्ड में पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए Magnet Brains Hindi medium YouTube channel है, जहां पर जाकर आप बढ़िया तरीके से सब्सक्राइब कर लें और बढ़िया तरीके से free of cost high quality education आप वहां से प्राप्त करें। नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। Application Google Play Store से इंस्टॉल की जा सकती है। आपको हमारी एप्लीकेशन और वेबसाइट पे class 6 to 12 English medium and Hindi medium all subjects के एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करने के लिए मिल जाएंगे। बढ़िया तरीके से पढ़ाई करिए। जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.